नमस्कार, Tapti Arjun मीडिया में आपका स्वागत है। आइए देखते हैं बैतूल जिले की प्रमुख खबरें। बैतूल जिले की लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए आप हमारे YouTube channel Tapti Arjun को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मध्य प्रदेश सरकार ने मुहर्रम की छुट्टी में किया बदलाव, अब 20 अगस्त को होगा शासकीय अवकाश। मध्य प्रदेश में सरकार के द्वारा मुहर्रम की छुट्टी में बदलाव किया गया है। सामान्य प्रशासन विभाग ने मंगलवार को इसकी अधिसूचना जारी करी। इसके मुताबिक 20 अगस्त को शासकीय अवकाश रहेगा। दरअसल सरकार के द्वारा पहले मुहर्रम पर्व पर 19 अगस्त को अवकाश घोषित किया गया था, जिसे अब निरस्त कर दिया गया है। वहीं सामान्य प्रशासन विभाग के उप सचिव DK Nagendra ने बताया कि केंद्र सरकार ने भी मुहर्रम पर 19 अगस्त को अवकाश घोषित किया था, लेकिन 2 दिन पहले 20 अगस्त को अवकाश घोषित करने का आदेश जारी किया गया। मुहर्रम का पर्व 20 अगस्त को मनाया जाएगा। इसको देखकर सरकार के द्वारा अब यह आदेश जारी कर दिया गया है। भीमपुर भादु गांव में हैंडपंप खराब होने के चलते नदी का पानी पीने को मजबूर हो रहे हैं ग्रामीण। भीमपुर ब्लॉक में बारिश के मौसम में भी ग्रामीणों को शुद्ध पेयजल नसीब नहीं हो पा रहा है। हालत यह है कि गांव के सारे हैंडपंप बिगड़े पड़े हैं, जिसके चलते ग्रामीण नदियों से पानी लाकर जीवन यापन कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक भीमपुर ब्लॉक के अंतर्गत जामिया पंचायत के भादु गांव में सारे के सारे हैंडपंप खराब होने के चलते वर्तमान समय में सारे ग्रामीण नदी का पानी पीने को मजबूर हैं। इस मामले को लेकर Tapti Arjun मीडिया ने जब SDO से चर्चा की तो उन्होंने बताया कि उन्हें हैंडपंप खराब होने की सूचना मिल चुकी है, जल्द ही खराब हुए हैंडपंप को सुधारा जाएगा। बैतूल शिवा मत्स्य उद्योग सहकारी समिति के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष पर लगा अनियमितता का आरोप, समिति के लोगों ने DM से की शिकायत। मामला बैतूल जिले के अंतर्गत आने वाले पांढर का है, जहां पर शिवा मत्स्य उद्योग सहकारी समिति के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के द्वारा गंभीर अनियमितता किए जाने को लेकर कल 17 अगस्त दिन मंगलवार को दोपहर 1 बजे समिति के सदस्यों ने कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन सौंपते हुए समिति के सदस्यों ने बताया कि समिति के कार्यों में उन्हें किसी भी प्रकार से शामिल नहीं किया जा रहा है। शामिल नहीं किए जाने से उन्हें रोजगार नहीं मिल पा रहा है, जो कि समिति के उद्देश्यों के विरुद्ध है। इसलिए उन्होंने संस्था के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को हटाने की कार्रवाई तुरंत किए जाने की मांग करी। साथ ही कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया जाए, ऐसी मांग रखी। बैतूल धौलडाना से गोदना जोड़ तक सड़क निर्माण करवाने की मांग को लेकर ग्रामीणों ने कलेक्टर की जन सुनवाई में सौंपा ज्ञापन।
धौलडाना के ग्रामीणों ने सड़क बनवाने की मांग को लेकर जन सुनवाई में कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में ग्रामीणों ने बताया कि धौलडाना से गोदना जोड़ तक सड़क निर्माण कार्य किया जाना चाहिए, जिससे ग्रामीणों को सुविधा हो सके। सड़क नहीं होने के कारण पिछले कई वर्षों से ग्रामीणों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। अगर कोई गांव में बीमार हो जाता है तो उसे अस्पताल तक बड़ी मुश्किल से ले जाया जाता है। इसलिए उन्होंने प्रधानमंत्री सड़क योजना का लाभ दिलाए जाने की मांग को लेकर कल दिनांक 17 अगस्त दिन मंगलवार को दोपहर 1 बजे कलेक्टर को इस मामले में ज्ञापन सौंपा है, ताकि वह सड़क की समस्या से जल्द से जल्द निजात पा सके। बैतूल वन क्षेत्र बैतूल में क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी द्वारा 500 नीम के पौधे किए गए रोपित। बैतूल में कल 17 अगस्त दिन मंगलवार को दोपहर में क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के द्वारा उत्तरी वन मंडल के वन परिक्षेत्र में पौधारोपण की अनुमति मिलने के पश्चात 500 नीम के पौधों का रोपण किया गया। इस दौरान क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी के सभी सदस्य मौजूद रहे। पौधारोपण किए जाने के पश्चात उत्तरी वन मंडल में नए पौधों की देखरेख सोसाइटी के सदस्यों द्वारा की जाएगी। बैतूल पीएम आवास की राशि स्वीकृत कराने के लिए जन सुनवाई में पहुंचे रगड़ गांव के ग्रामीण, बैतूल कलेक्टर को सौंपा ज्ञापन। मामला प्रभातपट्टन के रगड़ गांव का है, जहां पर पीएम आवास की राशि अब तक स्वीकृत नहीं हो पाई है, जिसको लेकर ग्रामीणों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और उन्हें प्रधानमंत्री आवास की योजना का लाभ भी नहीं मिल पा रहा है। जो लोग गरीब हैं और सर्वे में भी उनका नाम आ चुका है, उन्हें भी राशि आज तक स्वीकृत नहीं हो पाई है। इसी को लेकर कल ग्रामीण जन सुनवाई में कलेक्टर के पास पहुंचे और उन्होंने कलेक्टर को इस संबंध में आवेदन सौंपा। बैतूल गंज क्षेत्र में 50 वर्षीय व्यक्ति को अज्ञात बाइक सवार ने मारी टक्कर, गंज पुलिस ने जिला अस्पताल में कराया मेडिकल। मामला 15 अगस्त का है, जहां पर बैतूल के पटेल वार्ड में रहने वाले जीवनलाल बुआड़े गंज क्षेत्र में किसी काम के लिए गए थे। वहीं पर अज्ञात बाइक सवार ने उन्हें टक्कर मार दी, जिसके बाद जीवनलाल बुआड़े ने घर पर रहकर ही इसका इलाज कराया, लेकिन तकलीफ बढ़ने के बाद कल वह शाम में गंज थाना पहुंचे और अज्ञात बाइक सवार के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने जिला अस्पताल ले जाकर उनका मेडिकल करवाया। बताया जा रहा है कि जीवनलाल बुआड़े को आंख और पैर में चोट लगी है। बैतूल भाजपा विजय भवन से आज़ादी के अमृत महोत्सव पर भाजपा युवा मोर्चा ने निकाली साइकिल रैली।
स्वतंत्रता दिवस की 75वीं वर्षगांठ को पूरा देश अमृत महोत्सव के रूप में मना रहा है। भारतीय जनता युवा मोर्चा मध्य प्रदेश के नेतृत्व में अमृत महोत्सव के अंतर्गत विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन लगातार किया जा रहा है। मंगलवार को भारतीय जनता युवा मोर्चा के जिला महामंत्री विकास प्रधान के नेतृत्व में युवाओं द्वारा संकल्प साइकिल रैली निकाली गई। रैली भाजपा जिला कार्यालय विजय भवन से दिनांक 17 अगस्त दिन मंगलवार को सुबह से प्रारंभ हुई, जहां पर सांसद डीडी उइके और भाजपा के जिला अध्यक्ष आदित्य बबला शुक्ला ने साइकिल रैली को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। संकल्प साइकिल रैली विजय भवन से गंज, बस स्टैंड, तांगा स्टैंड होते हुए अलग अलग स्थानों से गुजरी। बैतूल सैनिकों की कलाई पर राखी बांधने राष्ट्र रक्षा समिति के सदस्य पातालकोट एक्सप्रेस से लेह लद्दाख के लिए हुए रवाना। देश की सरहदों पर तैनात सैनिकों की कलाई पर राखी बांधने के लिए 21 सालों से लगातार राष्ट्र रक्षा समिति के सदस्य जा रहे हैं। इस वर्ष भी समिति के सदस्य और पदाधिकारी 17 अगस्त दिन मंगलवार को दोपहर 12 बजे बैतूल रेलवे स्टेशन पर पातालकोट एक्सप्रेस से रवाना हुए और लेह लद्दाख पहुंचेंगे। रक्षाबंधन के दिन सैनिकों की कलाई पर राष्ट्र रक्षा समिति के सदस्यों द्वारा राखी बांधी जाएंगी। मुलताई पटेल वार्ड में पीएचई द्वारा रहवासियों का बिना सूचना के मार्ग बंद करने पर लोगों ने एसडीएम से की शिकायत। मुलताई के पटेल वार्ड में पीएचई विभाग द्वारा भूमि का सीमांकन कर चारों ओर बाउंड्री वॉल का निर्माण कराया जा रहा है। उक्त बाउंड्री वॉल निर्माण से एक प्राचीन मार्ग भी प्रभावित हो रहा है, जिसे बंद करने का वहां के रहवासियों द्वारा विरोध किया जा रहा है। मंगलवार को वार्डवासियों ने विरोध के स्वरूप एसडीएम हरसिमरनप्रीत कौर को ज्ञापन सौंपकर मार्ग नहीं बंद करने की मांग की। इस अवसर पर शेख नसीर, मोहम्मद साबिर, मोहम्मद सादिक सहित बड़ी संख्या में वार्ड के महिला और पुरुषों ने तहसील कार्यालय पहुंचकर ज्ञापन सौंपा और बताया कि पीएचई विभाग द्वारा मार्ग बंद कराए जाने से उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। यह मार्ग बरसों पुराना है, जिसमें लगातार लोगों द्वारा आवागमन किया जाता है। मुलताई न्यायालय परिसर में हुआ सुंदरकांड पाठ का आयोजन। पवित्र नगरी मुलताई में कल 17 अगस्त दिन मंगलवार को न्यायालय परिसर में माननीय जजों की उपस्थिति में सुंदरकांड के पाठ का आयोजन किया गया। इस दौरान पुलिस विभाग के समस्त कर्मी उपस्थित रहे, वहीं एडवोकेट भी मौजूद रहे। सावन सोमवार के दूसरे दिन कल मंगलवार को सुंदरकांड के पाठ का आयोजन किया गया। साथ ही ताप्ती के उद्गम क्षेत्र में सभी की उज्जवल भविष्य की मनोकामना की गई।
मुलताई भारतीय जनता युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने नगर में निकाली संकल्प यात्रा। आज़ादी के 75वीं वर्षगांठ पर मनाए जा रहे अमृत महोत्सव के अंतर्गत भारतीय जनता युवा मोर्चा ने संकल्प यात्रा का आयोजन किया। आयोजन में मुलताई क्षेत्र के भूतपूर्व सैनिकों को माला पहनाकर श्रीफल और प्रमाण पत्र भेंट किए। इसके उपरांत बाबा साहब अंबेडकर की प्रतिमा पर पुष्प अर्पण कर युवाओं द्वारा संकल्प यात्रा प्रारंभ की गई, जो नगर के प्रमुख मार्गों से गुजरते हुए भाजपा के कुशाभाऊ ठाकरे भवन पहुंची। शाहपुर मगरडो गांव में मंगलवार को अवैध शराब बेचते भौरा पुलिस ने एक आरोपी को किया गिरफ्तार, 5 लीटर अवैध कच्ची शराब की जब्त। शाहपुर पुलिस के द्वारा मंगलवार की शाम तकरीबन 5 बजे मगरडो गांव में अवैध शराब बेचते एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने आरोपी के पास से 5 लीटर अवैध कच्ची शराब जब्त की है। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार मगरडो में एक अवैध कच्ची शराब बेचते हुए मुख्य आरोपी बसंत को गिरफ्तार किया गया है। आरोपी के पास से 5 लीटर अवैध कच्ची शराब जब्त की गई है। वहीं आरोपी पर आबकारी एक्ट के तहत मामला दर्ज किया गया है। घोड़ाडोंगरी बस स्टैंड पर स्थित एक रेस्टोरेंट में चोरों ने की चोरी, जांच में जुटी पुलिस टीम। घोड़ाडोंगरी के बस स्टैंड पर स्थित एक रेस्टोरेंट में परसों रात चोरों ने टीन की चादर तोड़कर उसके अंदर घुसकर चोरी की वारदात को अंजाम दिया है। वहीं रेस्टोरेंट मालिक मंगलवार को जब दोपहर में दुकान पहुंचे तो उन्होंने देखा कि रेस्टोरेंट के टीन की चादर टूटी हुई है और रेस्टोरेंट के अंदर सामान बिखरा पड़ा है, जिसके बाद ड्रॉस के अंदर से रुपए भी उन्हें गायब मिले। इसकी सूचना उन्होंने घोड़ाडोंगरी पुलिस को तत्काल दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच प्रारंभ कर दी है। रेस्टोरेंट के मालिक दुर्गा प्रसाद मालवी ने जानकारी देते हुए बताया कि रेस्टोरेंट के टीन की चादर तोड़कर चोर अंदर घुसे और ड्रॉज में रखे तकरीबन 1000 रुपए चुरा लिए। इसके अलावा अन्य सामान चोरी हुआ प्रतीत नहीं हो रहा है। इस बारे में शिकायत उन्होंने पुलिस चौकी में पहुंचकर की। घोड़ाडोंगरी में पटवारियों ने अपनी मांगों को लेकर मंगलवार को धरना स्थल पर चाय बनाकर किसानों को पिलाई, मांगा किसानों से समर्थन। घोड़ाडोंगरी तहसील कार्यालय के सामने मंगलवार शाम करीब 4 बजे पटवारियों ने अपनी मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन कर धरना स्थल पर चाय बनाई और किसानों को पिलाई। इस दौरान किसानों से अपनी मांगों के लिए समर्थन मांगा। पटवारी हरिओम चौरे ने बताया कि ब्लॉक के पटवारी अपनी मांगों को लेकर अनिश्चितकालीन कलमबंद हड़ताल कर रहे हैं। कल मंगलवार को धरना स्थल पर पटवारियों द्वारा चाय बनाई गई और क्षेत्र के किसानों को चाय पिलाकर उनसे समर्थन मांगा गया।
भैंसदेही के थाने में आगामी त्यौहार को लेकर शांति समिति की हुई बैठक, सभी को करना होगा कोरोना गाइडलाइन का पालन। भैंसदेही थाने में एसडीएम कैलाश चंद्र परते ने शांति समिति की बैठक का आयोजन किया। आगामी दिनों में भुजलिया और मुहर्रम पर्व को लेकर कोरोना की गाइडलाइन का पालन करने और शासन की गाइडलाइन के अनुसार कार्यक्रम आयोजित किए जाने को लेकर समझाइश दी गई। भुजलिया और मुहर्रम पर्व को लेकर शांति समिति की आयोजित इस बैठक में भारतीय जनता पार्टी के जिला उपाध्यक्ष, महामंत्री सहित भाजपा के समस्त कार्यकर्ता, एसडीएम और थाना प्रभारी मौजूद रहे। भैंसदेही अखंड हनुमान चालीसा के पाठ का आज 18 अगस्त को महाप्रसादी के साथ होगा विधिवत समापन। भैंसदेही में मंगलवार को उमा लॉन में 11 दिनों से हनुमान चालीसा का अखंड पाठ किया जा रहा है, जिसमें निरंतर भैंसदेही नगर की जनता हनुमान चालीसा में भागीदारी कर रही है। 9 अगस्त से हनुमान चालीसा का लगातार पाठ किया जा रहा है। वहीं हनुमान चालीसा का आज 18 अगस्त को महाप्रसादी के साथ समापन हो जाएगा। हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ने के लिए बैतूल जिले से सभी श्रद्धालु यहां पर पहुंच रहे हैं और उनके द्वारा भी हनुमान चालीसा का पाठ निरंतर किया जा रहा है। आमला बिजली ऑफिस कार्यालय मार्ग पर अज्ञात व्यक्ति ने स्टे रॉड काटकर लोहे के बिजली के पोल को गिराया। आमला में कल 17 अगस्त दिन मंगलवार को बिजली ऑफिस कार्यालय मार्ग पर अज्ञात व्यक्ति के द्वारा स्टे रॉड काटकर बिजली के पोल को गिराने का मामला सामने आया है। अज्ञात व्यक्ति के द्वारा स्टे रॉड काटकर लोहे के बिजली के पोल को दो दुकानों पर गिरा दिया गया है, जिसके बाद बिजली की कंपनी ने सप्लाई बंद करी है और पोल की मरम्मत का कार्य प्रारंभ कर दिया है। आमला ब्लॉक में 18 अगस्त को 13 केंद्रों पर कोविड टीकाकरण का किया जाएगा आयोजन। आमला के बीएमओ ने दी जानकारी। आमला बीएमओ से प्राप्त जानकारी के अनुसार आज 18 अगस्त को 13 केंद्रों पर कोविड टीकाकरण का आयोजन किया जाएगा। आमला ब्लॉक के अलावा संपूर्ण बैतूल जिले में कोरोना संक्रमण का प्रभाव रोकने के लिए वैक्सीनेशन महाअभियान फिर से 2 दिनों तक चलाया जाएगा। 25 अगस्त और 26 अगस्त को चलने वाले महाअभियान में 70,000 वैक्सीन के फर्स्ट और सेकेंड डोज लगाए जाएंगे। अभियान में स्वास्थ्य विभाग सहित अन्य विभागों के अधिकारी और कर्मचारी लोगों को वैक्सीन का महत्व बताकर उनके द्वारा लोगों को केंद्र तक लाया जाएगा। तीसरी लहर के पहले जिले में वैक्सीन की रफ्तार बढ़ाने के लिए फिर से महाअभियान चलाया जाएगा। जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर अरविंद भट्ट ने जानकारी देते हुए बताया कि 25 और 26 अगस्त को वैक्सीन के अभियान चलाने के निर्देश आए हैं। एक दिन में 35,000 वैक्सीन के डोज लगाए जाएंगे। वहीं 2 दिनों में यह आंकड़ा 70,000 तक पहुंच जाएगा।
आठनेर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र आठनेर में कल 8 गर्भवती महिलाओं को लगाई गई कोविड-19 वैक्सीन। आठनेर नगर में स्थित सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में कल 17 अगस्त दिन मंगलवार को दोपहर 12:30 बजे 8 गर्भवती महिलाओं को कोरोना से बचाव का टीका लगाया गया है। जानकारी देते हुए कोविड केयर सेंटर के ऋषभ चौबितकर ने बताया कि कोरोना वैक्सीन का 8 गर्भवती महिलाओं को टीका लगाया गया है। भीमपुर चौकी क्षेत्र में लाठी डंडों और ईंट से पीट पीटकर महिला की की गई हत्या, 3 आरोपी हुए गिरफ्तार। भीमपुर विकासखंड के चिकली गांव के गुड़कीढाना में पुरानी रंजिश को लेकर एक 40 वर्षीय महिला को 3 आरोपियों द्वारा लाठी डंडे और ईंटों से पीट पीटकर हत्या किए जाने की सनसनीखेज वारदात सामने आई है। थाना प्रभारी अजय कुमार सोनी से प्राप्त जानकारी के अनुसार घटना 16 अगस्त दिन सोमवार को शाम तकरीबन 5:30 बजे के आसपास की है। मृतिका अनीता बाई का अपने घर के सामने रहने वाले 3 आरोपियों से पुरानी रंजिश को लेकर झगड़ा हो गया था, जिसके बाद तीनों ही आरोपियों द्वारा महिला को पीट पीट कर डंडे से महिला की निर्मम हत्या कर दी गई है। जिसके बाद सूचना मिलते से पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और घटनास्थल पर से ही तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया। घटना में मृतका महिला के लड़के को भी सर में गंभीर चोटें आई है। चिचोली श्रमिक आदिवासी संगठन ने चिचोली में निकाली हरियाली यात्रा, पंचायतों को 5-5 हजार पौधे उपलब्ध कराने की करी मांग। श्रमिक आदिवासी संगठन और समाजवादी जन परिषद के संयुक्त तत्वाधान में निकाली जा रही हरियाली यात्रा मंगलवार को चिचोली पहुंची। यात्रा के माध्यम से ग्रामीणों को पर्यावरण के संरक्षण के लिए अधिक से अधिक पौधे लगाने को लेकर प्रोत्साहित किया जा रहा है। इस मौके पर ग्रामीण क्षेत्रों से आए श्रमिक आदिवासी संगठन और समाजवादी जन परिषद के कार्यकर्ताओं ने नगर में रैली निकाली और मुख्य कार्यपालन अधिकारी जनपद पंचायत चिचोली को ज्ञापन सौंपा। साथ ही ज्ञापन में प्रत्येक पंचायत को 5000 पौधे देने की मांग करी। तो ये थी बैतूल जिले की प्रमुख खबरें। ऐसी खबरों को लगातार पाने के लिए आप हमारे YouTube channel Tapti Arjun को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। अपने आसपास की घटनाओं, खबरों और परेशानियों को हम तक पहुंचाने के लिए आप हमारे WhatsApp number पर हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं नई खबरों के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।